टोटल आठ मिनट में पाँच बहुत ही ट्रेंडिंग popular बाजू की डिजाइन बताऊंगी। Hello friend, welcome back my channel. Friend, आज की इस वीडियो में मैं पांच तरह की designer baju बनाना बताऊंगी, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। फ्रेंड, तो देख सकते हो मैंने पाँच इंच पाँच इंच लेंथ ली है, हाफ इंच इसकी चौड़ाई ली है और कुछ इस तरीके से राउंड शेप देते हुए ना cutting कर ले रही हूँ फ्रेंड। ये देख सकते हो आप कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पे मेन जो हमारी बाजू की फैब्रिक है ना, उसके ऊपर हमें लाइनिंग की फैब्रिक को सेट कर देना है कुछ इस तरीके से। अच्छे से आप पिनअप कर ले ताकि फैब्रिक खिसके ना सिलाई लगाते समय। तो देख सकते हो आप इस तरीके से पिनअप कर लेना। अब यहाँ पे कॉर्नर पे सबसे पहले सिलाई लगा लेनी है और इसके बाद जिस तरीके से हमने cutting किया था फ्रेंड, उसी तरीके से हमें सिलाई भी लगा लेनी है। देख सकते हो आप सिलाई लगा ली। अब एक्स्ट्रा फैब्रिक जो बीच की है ना, उसे cutting करके हटा देंगे कुछ इस तरीके से और इसके बाद अब इसे पलट देंगे। देख सकते हो आप किसी भी नोकीली चीज़ की हेल्प से इसे इसके कॉर्नर को फ्रेंड आप निकाल लें ताकि अच्छे से ये निकल जाए। और निकालने के बाद इस तरीके से अब इसके ऊपर भी हमें एक और सिलाई लगा के इसे अच्छे से सेट कर लेना है ताकि ये फिक्स हो जाए। तो देख सकते हो आप कुछ इस तरीके से मैं यहाँ पे अच्छे से सेट करते हुए सिलाई लगा ले रही हूँ। यहाँ पे अच्छे से कॉर्नर को हमें निकाल देने हैं फ्रेंड। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे सिलाई जो है फ्रेंड कंप्लीट कर ले रही हूँ अच्छे से सेट करते हुए। और करने के बाद जो है फ्रेंड बहुत ही इजी तरीके से मैं आपको हर एक डिज़ाइन बताऊंगी ताकि कोई भी बना ले, बिगनर्स भी बना ले आसानी से, बस एक बार देखते ही। अब यहाँ पे इस तरीके से करने के बाद जो है फ्रेंड अब इसे रख देंगे साइड में और इसके बाद जो हम इस पे डिज़ाइन देंगे फ्रेंड, उसके लिए मैंने यहाँ पे साढ़े पाँच इंच लंबी फैब्रिक ले ली है और इसकी चौड़ाई मैं ली हूँ फ्रेंड साढ़े तीन इंच, देख सकते हो आप। और इस तरीके से डबल फोल्ड करते हुए ना सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पे हाफ इंच के करीब मैंने खुली भाग छोड़ दी है, वहाँ से हम इसे पलट लेंगे, सीधा कर लेंगे। देख सकते हो आप कुछ इस तरीके से हमें पलट लेने हैं। फिंगर की हेल्प से आप इसके सारे कॉर्नर को निकाल दें और निकालने के बाद जो खुली हुई भाग है हमारी, उसे मैं सिलाई लगा के सेट कर लूँगी। देख सकते हो आप यहाँ पे इस तरीके से मैं इस पर सिलाई लगा दे रही हूँ फ्रेंड। और सिलाइयाँ लगाने के बाद अब इसको सेंटर से हमें इस तरीके से चुन्नटें डाल लेनी है और ये हमारी कंप्लीट हो गई है। इसको हम यहाँ पे फिक्स कर देंगे। तो देख सकते हो कम कपड़े में हमारी designer baju बन के रेडी हो गई है। इसके ऊपर मैं बड़े साइज की मोती टक करूंगी फ्रेंड, सुई धागे से। देख सकते हो आप मैंने टक कर दी है। तो कैसी लगी Comment करिए। चलिए देख लेते हैं दूसरी बाजू। तो ये कुछ इस तरीके से मैंने ले लिया है फ्रेंड, डेढ़ इंच चौड़ाई इसकी, लंबाई साढ़े पाँच इंच, इस तरीके से तिरछे में शेप, तिरछे शेप में cutting कर लिया है। अब यहाँ पे मेन फैब्रिक ऊपर लाइनिंग की फैब्रिक रखते हुए सिलाई लगा ले रही हूँ। एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर दूंगी, कॉर्नर पे कट लगा देंगे। अब इसे पलट लेंगे और पलटने के बाद जो है फ्रेंड इसके भी कॉर्नर को अच्छे से हमें सेट करते हुए सिलाई लगा लेनी है। निकालते हुए देख सकते हो आप ऊपर से हमें सिलाई लगा के इसे सेट कर लेना है। और इसके बाद यहाँ पे मैंने डोरी बना ली है फ्रेंड, एक इंच चौड़ी फैब्रिक ली थी और इस तरीके से डोरी मैंने बना ली है। छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेना है हमें कुछ इस तरीके से।
तो मैंने यहाँ पे कट कर लिया डबल फोल्ड करते हुए सबसे पहले हमें सेंटर पे एक अटैच कर देना है फैन। इसके बाद हमें एक से डेढ़ इंच का गैप देते हुए पूरे में इस तरीके से जो है फैन अटैच कर लेनी है डोरी को, देख सकते हो आप बिल्कुल बराबर में हमें मार्क करते हुए डोरी को अटैच कर लेने हैं, सिलाई लगा लेने हैं डबल फोल्ड करते हुए। और इसके बाद आप इसके ऊपर लेस भी लगा ले और लेस लगाने के बाद यहाँ पे मैंने डोरी ले ली है गोल्डन कलर की जो हम ब्लाउज में अटैच करते हैं फैन। और इसके बाद कुछ इस तरीके से हमें अच्छे से शेप में देते हुए सेट कर देना है, देख सकते हो आप। अब यहाँ पे सिंपल वाली मैं लटकन बना ले रही हूँ फैन। तो ये हमारी दूसरी भी बाजू बन के रेडी हो गई। आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर से बताना कौन सी डिज़ाइन आपको अच्छी लगी। चलिए देख लेते हैं तीसरी बाजू की डिज़ाइन। यहाँ पे ब्लैक कलर की है फ़ैन तो इसको सबसे पहले हमें सेंटर से चारे, चारों पार्ट को जो है फ़ैन अलग अलग कट कर लेने हैं। देख सकते हो आप, चार पार्ट हमें कर लेने हैं लाइनिंग की फैब्रिक और मेन फैब्रिक। सबसे पहले हमें मेन फैब्रिक के ऊपर लाइनिंग की फैब्रिक को रखते हुए इस तरीके से लंबाई में सिलाई लगा लेनी है कॉर्नर से लेते हुए। और इस बाजू की लंबाई है फ़ैन दस इंच। इससे पहले आपने जितना देखा है दो दो बाजू, वो आठ इंच लेंथ थी फ़ैन और ये दस इंच है। तो आप किसी भी लेंथ की जो बाजू है फ्रेंड उस पर ये डिज़ाइन आप कर सकते हो। अब यहाँ पे सिलाइयाँ मैंने लगा दी है, सिलाइयाँ लगाने के बाद जो है फ्रेंड इसे पलट दे रही हूँ, देख सकते हो। पलटने के बाद सारे कॉर्नर को अच्छे से निकाल दें। कॉर्नर को निकालने के बाद एक और सिलाई लगा के अच्छे से सेट कर दूँगी, इसे रख दिया साइड। चार इंच लंबी, चार इंच चौड़ी मैंने फैब्रिक ले ली है और कुछ इस तरीके से लाइनिंग की फैब्रिक और मेन फैब्रिक पे cutting कर दिया है। लाइनिंग की फैब्रिक मेन फैब्रिक के ऊपर रखते हुए इस तरीके से ट्रायंगल शेप में हमें सिलाई लगा लेनी है। अब इसे सीधा कर लेना है। कॉर्नर को हमें नोकीली चीज़ से इसके कॉर्नर को निकाल देना है। इसके बाद हमें फिर से सिलाई लगा लेनी है। यहाँ पे जितनी बाजू की लेंथ है उतनी ही मैंने पेपर ले ली है। इसकी चौड़ाई पेपर की साढ़े चार से पाँच इंच है फैन और इस तरीके से हमें अच्छे से सेट करते हुए ना यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है। देख सकते हो आप कुछ इस तरीके से हमारे यहाँ पे तीन लेयर जो है फैन वो तीन लेयर यहाँ पे आ जाएगी। देख सकते हो बिल्कुल आमने सामने में बराबर में रखते हुए दूसरी लेयर भी हमें सेट कर लेना है इस तरीके से। लेयर मैंने सेट कर दी। अब यहाँ पे जो हमारी मेन पार्ट है बाजू की, उसे हमें इस तरीके से अच्छे से सेट करते हुए फ्रेंड सिलाई लगा लेनी है। देख सकते हो आप यहाँ पे इस तरीके से मैंने सिलाइयाँ लगा दी है। दू, दूसरी भी जो हमारी पल्ला है उसे भी हमें अच्छे से सेट करते हुए सिलाई लगा लेनी है फ्रेंड। और इसके बाद इसके ऊपर मैं मोती टक करूँगी सेंटर में और लेस भी अटैच करूँगी। तो यहाँ पे मैंने लेस अटैच कर दिया फ्रेंड। इसके ऊपर स्टोन वाली बटन मोती अटैच करूँगी इसके सेंटर में फ्रेंड। तो देख सकते हो कुछ इस तरीके से पहनने पे ये लुक आई है बाजू की। अब इसके बाद चलिए देख लेते हैं चौथी बाजू की डिज़ाइन जो कि रेड कलर की है फैन। तो इसको ना आप कम कपड़े में भी बना सकते हो और इसकी लंबाई जो है फैन छः इंच लंबाई है। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले सेंटर से कट कर दी हूँ। सेंटर से कट करने के बाद यहाँ पे इस तरीके से मार्क कर लेना है और मार्क करने के बाद इस बाजू को बनाने के लिए ना आपको ना तीन से चार इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक की ज़रूरत है फैन, चौड़ाई में, लंबाई में नहीं।
सबसे पहले मैं यहाँ पे हाफ इंच से एक इंच के करीब यहाँ पे डबल फोल्ड करते हुए ना सिलाई लगा दे रही हूँ। देख सकते हो आप कुछ इस तरीके से। सिलाई लगाने के बाद यहाँ पे सेंटर पे जो हमारी मार्क है फ्रेंड, एक प्लेट लेंगे, फिर से हमें एक और प्लेट ले लेना है फ्रेंड और उसी प्लेट के ऊपर हमें रख देना है, चुन्नट के ऊपर रख देना है। देख सकते हो आप, एक प्लेट मैंने लिया, दूसरी लिया और उसी प्लेट के ऊपर हमें रख देना है कुछ इस तरीके से। दोनों फील को हमें उसी फील के ऊपर रख देना है। तो दो मैं दो मैंने फील डाल दिया है फ्रेंड एक तरफ से, और दूसरी तरफ से भी हमें इसी तरीके से दो फील डाल लेने हैं। देख सकते हो आप, यही नहीं है फ्रेंड, आगे अभी आप देखना कि इस पर मैं क्या कलाकारी करूँगी। और सेम इसी तरीके से हमें ऊपर भी गोलाई में शेप में देते हुए इस तरीके से राउंड शेप में देते हुए ना मार्क कर लेने हैं। देख सकते हो आप। अब इसके बाद जो है फ्रेंड, यहाँ पे डिजाइनर बटन है बड़े साइज की, सेंटर पे मैं टक कर दूंगी। तो पहनने के बाद जो है फ्रेंड इसकी भी लुक बहुत ही बहुत ज़्यादा अच्छी आई है फ्रेंड। डेली वेयर के हिसाब से आप इसे बना सकते हैं, पार्टी वेयर भी ब्लाउज आप इस, इस तरीके की डिजाइन पे बना सकते हो फ्रेंड। पहनने पे ये जो पफ है ना सेंटर से बहुत ही अच्छी उभार आ जाती है। तो कुछ इस तरीके से ये हमारी बाजू बन गई है। चलिए देख लेते हैं लास्ट हमारी पांचवी, जो कि इस तरीके से राउंड शेप में देते हुए मैं बुकरम पे cutting कर ली हूँ, लाइनिंग की फैब्रिक पे सेट करते हुए cutting कर ली हूँ। सेंटर से हमें यहाँ पे मार्क कर लेनी है और सेंटर पे हमें इस पे सिलाई लगा लेनी है अंदर के साइड राउंड शेप देते हुए। अब यहाँ पे मैंने सिलाई लगा दिया है। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देना है। कट करने के बाद इसे अंदर हमें फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करके आप या तो मशीन से सिलाई कर ले या फिर तुरपाई कर लें। और तुरपाई करने के बाद इसके सेंटर पे मैंने जो है फैन देख सकते हो आप लटकन लगा दी हूँ। तो होप आपको अच्छी लगी। कौन सी आपको ज़्यादा अच्छी लगी कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें।